हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 28 December से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये हमारा टेलीग्राम है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। आज रास्ता बना लिया है तो कल मंजिल भी मिल जाएगी। हौसलों से भरी ये कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, in which state the National Youth Conference will be inaugurated by Prime Minister Narendra Modi on January 12, 2023? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 12 जनवरी 2023 को किस राज्य में राष्ट्रीय युवा सम्मेलन का उद्घाटन किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये कर्नाटक के जो अंदर है ये किया जाएगा। 20 का करेक्ट आंसर है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने घोषणा की है कि 26वां राष्ट्रीय युवा उत्सव 2023 हुबली धारवाड़ के जुड़वा शहरों में आयोजित किया जाएगा। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 जनवरी 2023 को करेंगे। राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्रालय के द्वारा राज्य सरकारों में से एक के सहयोग से किया जाता है। स्वामी विवेकानंद की जयंती के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजित जो है आयोजन जो है ये किया जाता है, जो 12 जनवरी को पड़ता है। पहली बार इसे उन्नीस सौ पचानवे में राष्ट्रीय एकता शिविर के कार्यक्रम के तहत एक प्रमुख गतिविधि के रूप में शुरू किया गया था और पुडुचेरी में 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किया गया था। कर्नाटका की हम बात करें तो कर्नाटका गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है विनय सामरस्य पहल को। कर्नाटका गवर्नमेंट लॉन्च महिला एट वर्क प्रोग्राम को यहाँ पे लॉन्च किया गया है। पर्याय महोत्सव जो है यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया है और reservation in police for transgender इसके लिए स्टेट गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है। The world famous Mysore Dussehra festival यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, who has been given the Sahitya Akademi Award for the year 2022 for the novel Kala Pani? किसे उपन्यास काला पानी के लिए वर्ष 2022 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये दिया गया है एम राजेंद्रन को ये दिया गया है। 20 का करेक्ट आंसर है। साहित्य अकादमी ने साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 की घोषणा कर दी है और ये पुरस्कार 11 मार्च 2023 को नई दिल्ली स्थित कमानी सभागार में वितरित किए जाएँगे। सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी और तमिल लेखक एम राजेंद्रन को उनके उपन्यास काला पानी के लिए वर्ष 2022 के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार के लिए चुना गया है, जो कलायर कोयल के जंगलों में 1801 में मरुदु भाइयों और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच युद्ध का वर्णन करता है। साहित्य अकादमी पुरस्कार एक साहित्यिक सम्मान है, जिसे साहित्य अकादमी हर साल साहित्यिक कृति को पुरस्कार प्रदान करती है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भारतीय भाषाओं के अलावा ये राजस्थानी और अंग्रेजी भाषा सहित कुल 24 भाषाओं में प्रदान किया जाता है। पहली बार साहित्य अकादमी पुरस्कार साल 1955 में दिए गए थे। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, Who has been appointed as the new president of New Delhi International Arbitration Center? New Delhi International Arbitration Centre के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बने हैं हेमंत गुप्ता बने हैं। जस्टिस हेमंत गुप्ता इसका करेक्ट आंसर होगा। ए इसका करेक्ट आंसर है। सुप्रीम कोर्ट के फार्मर जज हेमंत गुप्ता को नई दिल्ली इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के फॉर्मर जज हेमंत गुप्ता 14 अक्टूबर को अपने पद से रिटायर हुए थे और उन्होंने हिजाब मामले में कर्नाटक हाई कोर्ट के 15 मार्च के फैसले को चुनौती देने वाली याचिकाओं के एक बैच पर स्प्लिट वर्डिक्ट सुनाया था। और नई दिल्ली इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर नई दिल्ली में स्थित एक स्वायत्त संस्था है जो संस्थागत मध्यस्थता और सुलह की कार्रवाई करती है। इसकी स्थापना नई दिल्ली में वर्ष 2019 में की गई थी। फोर नंबर क्वेश्चन है, the song Naatu Naatu from the blockbuster film RRR has been shortlisted for Oscars 2023. Who is the composer of this song? Blockbuster film RRR का सॉन्ग जो है नातू नातू ऑस्कर 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट हुआ है और इस सॉन्ग के कंपोजर कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये एम एम कीरावनी के द्वारा कंपोज किया गया सॉन्ग है। 20 का करेक्ट आंसर है। भारत की ब्लॉकबस्टर फिल्म आरआरआर का सॉन्ग्स नातू नातू ऑस्कर 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट हुआ है और ये सॉन्ग्स बेस्ट सॉन्ग कैटेगरी में शॉर्टलिस्ट किया गया है, जो ऑस्कर 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट हुए 15 गानों में से एक है। ऑस्कर के लिए शॉर्टलिस्ट होने वाला ये भारत का पहला सॉन्ग्स है। सॉन्ग्स नातू नातू को एम एम कीरावनी के द्वारा कंपोज किया गया है और इस गाने को चंद्र बोस द्वारा लिखा गया है, जिन्होंने राहुल सिप्लिगंज और काल भैरव ने आवाज़ दी है। इस सॉन्ग्स को 80वें गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के लिए भी नॉमिनेट किया गया था और पिचानवेवा अकादमी पुरस्कार समारोह Academy of Motion Picture Arts and Sciences के द्वारा प्रस्तुत किया जाएगा, जिसमें 2022 में रिलीज होने वाली फ़िल्मों को सम्मानित किया जाएगा। और ये अवार्ड आयोजन लॉस एंजलिस, कैलिफ़ोर्निया में डॉल्बी थिएटर में 12 मार्च 2023 को किया जाएगा। फाइव नंबर क्वेश्चन है which organisation has release the report 2022 in nine charts? किस संस्था ने 2022 इन नाइन चार्ट्स रिपोर्ट जारी की है? तो इसका करेक्ट आंसर है, ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट है। विश्व बैंक ने हाल ही में 2022 इन नाइन चार्ट्स रिपोर्ट जारी की है और इसके अनुसार दुनिया 1970 के बाद से अपनी सबसे महत्वपूर्ण गिरावट का अनुभव कर रही है। 2022 के अंत तक छह मिलियन लोग गंभीर गरीबी में जीवन यापन कर रहे होंगे। 2020 के बाद में ये दो दशकों में सबसे खराब स्थिति वाला वर्ष होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, as per the latest report of the Ministry of Finance, India's GDP growth is expected to be what percent in the first half of 2022-23? वित्त मंत्रालय की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार 2022 और 23 की पहली छमाही में भारत की जीडीपी वृद्धि कितने परसेंट रहने की उम्मीद है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा 9.7 परसेंट रहने की उम्मीद है। सी इसका करेक्ट आंसर है। वित्त वर्ष 2022 और 23 की दूसरी तिमाही जुलाई सितंबर 2022 में भारतीय अर्थव्यवस्था में 6.3 परसेंट की वृद्धि हुई है और पहली तिमाही अप्रैल से जून 2022 में भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास दर 13.5 परसेंट था। ताजा आंकड़ों के अनुसार 2022 और 23 की पहली छमाही में भारत की जीडीपी में 9.7 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है। भारत सरकार के अनुसार जुलाई से सितंबर में सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि में तेज गिरावट एक कोरोना काल के कारण बने अनुकूल आधार प्रभाव के लुप्त होने के कारण थी और कृषि और सेवा क्षेत्र ने अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन औद्योगिक क्षेत्र ने नकारात्मक वृद्धि दिखाई है और मंत्रालय ने अपने मध्य वर्ष के व्यय और आय विवरण में ये खुलासा किया है कि मंत्रालय ने कहा है कि वैश्विक मैक्रो इकोनॉमिक स्थिति ने सरकार के अनुमानों को प्रभावित कर दिया था और इसे राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम के द्वारा आवश्यक मध्यम अवधि के व्यय ढांचे को पेश करने में बाधक था।
सेवन नंबर क्वेश्चन है, who has launched India's first gas price index? किसने भारत का पहला गैस प्राइस इंडेक्स को लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये लॉन्च किया गया है IGX के द्वारा, इंडियन गैस एक्सचेंज के द्वारा ये जो है ये लॉन्च किया गया है। डी इसका करेक्ट आंसर है। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के द्वारा समर्थित इंडियन गैस एक्सचेंज ने बेंचमार्क नेचुरल गैस की प्राइस को दर्शाने वाला भारत का पहला इंडेक्स जारी किया है, जिसको जिक्सी नाम दिया गया है। और इस इंडेक्स के तहत कारोबार में किए गए सभी गैस के लिए मात्रा, भारित एवरेज प्राइस और पश्चिमी और दक्षिणी हब में गैस की कीमतों को प्रदर्शित किया जाएगा। आईजीएक्स गैस प्राइस इंडेक्स की स्थापना के बाद से चार सौ सैंतालीस लाख एमएम 1.1 बिलियन क्यूबिक मीटर से अधिक गैस का व्यापार किया जा चुका है। गैस प्राइस इंडेक्स का उद्देश्य ग्लोबल लेवल के JKM, HH, WIM, TTF जैसे इंटरनेशनल बेंचमार्क के अनुरूप भारत में भी एकल गैस प्राइस की अवधारणा को बढ़ावा देना है, जो संबंधित कवरेज क्षेत्रों में मूल्य का निर्धारण करने में सक्षम हो। Top five first in India की हम बात करें तो इंडिया का जो फर्स्ट स्टेट है जो बायो विलेज यहाँ बना है तो ये है Tripura. Which state and union territory has launch India's first virtual school? तो ये दिल्ली के अंदर बनी है। Where will Reliance Industries set up India's first and world's largest carbon fibre जो प्लांट है ये बनने वाला है हजीरा गुजरात के अंदर। India's where will the first three D post office be built? तो ये बेंगलुरु के अंदर बनने वाला है। Which state government has announced to set up India's first education township? तो ये जो है ये बनने वाली है उत्तर प्रदेश के अंदर। एट नंबर क्वेश्चन है, which state has approved the warehousing and logistic policy 2022? किस राज्य ने वेयर हाउसिंग एंड लॉजिस्टिक्स पॉलिसी 2022 को मंजूरी दी है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये उत्तर प्रदेश ने दी है। सी इसका करेक्ट आंसर है। उत्तर प्रदेश की योगी कैबिनेट ने Uttar Pradesh warehousing and logistics नीति 2022 को स्वीकृति प्रदान की है। राज्य सरकार के एक प्रवक्ता ने बताया है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में नई प्रौद्योगिकियों के विकास को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय स्तर का कारोबारी माहौल सृजित करने हेतु प्रदेश में लॉजिस्टिक्स पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने के दृष्टिगत ये नीति बनाई गई है और इस नीति से प्रदेश में निजी लॉजिस्टिक पार्क की स्थापना करने पर रियायतें मिलेगी और निजी लॉजिस्टिक पार्क के लिए निवेशकों को फास्ट ट्रैक आधार पर भूमि का आवंटन किया जाएगा। निजी लॉजिस्टिक पार्क स्थापित करने पर स्टाम्प ड्यूटी और भू उपयोग परिवर्तन शुल्क में रियायतें दी जाएगी। इस नीति के सफल क्रियान्वयन से प्रदेश की अर्थव्यवस्था को एक ट्रिलियन डॉलर की बनाने का लक्ष्य प्राप्त किया जा सकेगा।
ये नीति अगले पाँच वर्षों के लिए प्रभावी होगी और इस नीति की अधिसूचना निर्गत होने पर Uttar Pradesh ware housing and logistics नीति 2018 जो है निरसित हो जाएगी। नाइन नंबर क्वेश्चन है which union ministry organise the programme AI Pe Charcha? कौन सा केंद्रीय मंत्रालय एआई पे चर्चा कार्यक्रम आयोजित करता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ministry of electronics and IT के द्वारा जो है ये आयोजित किया जाता है। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय के ई गवर्नेंस डिवीजन ने एआई पे चर्चा की मेजबानी की है और पैनल के सदस्यों ने एआई को उच्च गुणवत्ता वाले डेटा सेट तक पहुँचने की अनुमति देने के महत्व और तरीकों पर चर्चा की है। इस चर्चा श्रृंखला को 2020 में मी इट वाई के उद्घाटन वैश्विक आई एआई शिखर सम्मेलन सामाजिक अधिकारिता के लिए उत्तरदायी एआई के हिस्से के रूप में लॉन्च किया गया था। टेन नंबर क्वेश्चन है Who has been appointed as the next ambassador of India to Saudi Arabia? Saudi अरब में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बने हैं डॉक्टर सुहेल एजाज खान बने हैं। डी इसका करेक्ट आंसर है। भारत सरकार ने वरिष्ठ राजनयिक सुहेल एजाज खान को सऊदी अरब में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया है। सुहेल एजाज खान उन्नीस सौ सत्तानवे बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी है और वर्तमान में लेबनान में भारतीय राजदूत के रूप में कार्यरत है। खान ने सितंबर 2017 और जून 2019 के बीच में मिशन के उप प्रमुख के रूप में रियाद में भारतीय दूतावास में काम किया और सऊदी अरब जो दुनिया में कच्चे तेल का सबसे बड़ा निर्यातक है और इस्लाम की दो सबसे पवित्र मस्जिदों मक्का में अल हरम और मदीना में अल हरम या निषिद्ध मस्जिदों का संरक्षक है। संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन और संयुक्त अरब अमीरात के बाद सऊदी अरब भारत का चौथा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। भारत के कच्चे तेल का आयात का 18 परसेंट से अधिक सऊदी अरब से प्राप्त होता है और अप्रैल से दिसंबर 2022 के दौरान द्विपक्षीय व्यापार का मूल्य 29.28 बिलियन अमेरिकी डॉलर था और इस अवधि के दौरान सऊदी अरब से भारत का आयात 22.65 बिलियन अमेरिकी डॉलर मूल्य का था। चलिए कल के जो एमसीक्यू है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, पुमा इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये जो है बनी है अनुष्का शर्मा।
सेकंड नंबर क्वेश्चन है, किस देश ने भारत की 16 फार्मेसी और फार्मा कंपनियों को ब्लैक लिस्ट किया है? तो ये नेपाल ने कर दिया है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य को मोढेरा सूर्य मंदिर यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल हुआ है? तो ये है गुजरात का। फोर नंबर क्वेश्चन है, वित्त वर्ष 2022 और 23 के लिए सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह में कितने परसेंट की वृद्धि की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये की गई है 25.90 परसेंट की। फाइव नंबर क्वेश्चन है, भारत इंडोनेशिया निवेश और व्यापार मंच की बैठक कहाँ पर आयोजित की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये की गई है पोर्ट ब्लेयर के अंदर। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, अमेरिका किस देश को अपनी प्रमुख पैट्रियट मिसाइल रक्षा प्रणाली प्रदान करेगा? तो ये यूक्रेन को करने वाला है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, एयर इंडिया ने कम लागत वाले एयरलाइन व्यवसाय का प्रमुख किसे नियुक्त किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये किया है आलोक सिंह को। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय अभिनेता को ब्रिटिश पत्रिका की 50 महानतम अभिनेताओं की सूची में शामिल किया गया है? तो ये शाहरुख खान को किया गया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, किसे rising star of the year का पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि ये अंतिम पंघाल को किया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, यूट्यूब ने किस देश की जीडीपी में दस हजार करोड़ रुपए का योगदान किया है? तो ये किया है इंडिया को। ए इसका करेक्ट आंसर है। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। फोर्ब्स के द्वारा जारी दुनिया की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में निर्मला सीतारमन कौन से स्थान पे रही है? तो ये रही है 36वें स्थान पे। ए इसका करेक्ट आंसर है। और ये है आप लोग के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। किस बैंक ने वित्तीय सुरक्षा पर ईएजी पुरस्कार जीता है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। I hope आपको सेशंस पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.